Hello and welcome to Competology Academy. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि पाम ऑयल के प्रोडक्शन को इंडिया बढ़ाना चाहती है इंडिया में ही, ताकि जो उसकी डिपेंडेंसी है इंपोर्ट्स पे वो कम हो सके और जो उसके कारण फॉरेक्स आउटफ्लो हो रहा है या फिर प्राइस फ्लक्चुएशन के कारण अवेलेबिलिटी का इशू आता है, तो इन सब चीज़ों को रोका जा सके, कर्टेल किया जा सके। लेकिन इसके बहुत सारे प्रोज एंड कॉन्स है, बहुत सारी मेरिट्स एंड डिमेरिट्स है और उन्हीं मेरिट्स और डिमेरिट्स को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिए। UPSC के पेपर वन के या पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों पेपर के हिसाब से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और टाइम एंड अगेन इस पर डिस्कशन चलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि ये न्यूज़ में है क्यों। तो यहाँ पे जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं इंडिया में या अदर पॉलिटिशियंस हैं, उन्होंने ये चीज़ पॉइंट आउट की है कि जो हमने देखा है वाइड स्प्रेड डिस्ट्रक्शंस रेन फॉरेस्ट का या फिर बायोडाइवर्सिटी का, पाम ऑयल के प्लांटेशन और कल्टीवेशन के कारण साउथ ईस्ट एशियन रीजन में, तो इन सब चीज़ों की जो इशू है ये इंडिया में भी आ सकती है। और इन सबसे सोचते समझते हुए और इनके इम्पैक्ट्स को देखते हुए ही हमें ये चीज़ देखना चाहिए कि इंडिया में नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में ये चीज़ें फिजिबल हो पाएंगी कि नहीं, या फिर andaman and nicobar आइलैंड्स में कहा जा रहा है कि यहाँ पर वाइड स्प्रेड कल्टीवेशन किया जाएगा oil palm का, तो इसके फायदे नुकसान को बढ़िया से पहले स्टडी किया जाए। यहाँ पर इसकी क्या इकोलॉजिकल इम्पैक्ट आएगी, क्या इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट आएगी, इन सब चीज़ों को सबसे पहले गवर्नमेंट ध्यान से स्टडी करे और उसके बाद ही यहाँ पर ये चीज़ों को आगे बढ़ाए, जो भी इंसेंटिव्स मिल रहे हैं उसे देना शुरू करे। और इसमें स्पेसिफिकली अगर हम लोग देखें तो जो पॉलिटिशियन है, जो हमारे पूर्व इन मिनिस्ट्री ऑफ environment फॉरेस्ट के हेड थे, मिनिस्टर थे जयराम रमेश, वो देखा गया है कि इन्वायरमेंटल इश्यूज पे बहुत ज़्यादा वोकल रहते हैं। बहुत सारे ऐसे समय आए हमने देखे कि उनके डिसीजंस, उनकी अपनी रूलिंग पार्टी की जो कि यूपीए की गवर्नमेंट थी, उसके अगेंस्ट भी वो बोलते थे अगर वो इन्वायरमेंटली फिजिबल चीज़ें नहीं होती थी तो। और यहाँ पर भी उन्होंने यही चीज़ें कही है कि जो स्टडी की गई थी, ऐसा नहीं है कि पाम ऑयल के ऊपर बात पहले नहीं की गई, नाइनटीन एटीज़ में इस पे स्टडी की गई थी और उसके बाद ये चीज़ें देखी गई थी कि टेक्नोलॉजिकली या फिर एनवायरमेंटल इश्यूज के हिसाब से या बायोडाइवर्सिटी लॉज के हिसाब से यहाँ पर प्लांटेशन करना oil palm का फिजिबल नहीं है, इंडिया में ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं होगा।
और इसीलिए इनके प्लांटेशन को उस समय प्रमोट नहीं किया गया नाइनटीन एटीज़ में। और ऐसा नहीं है कि इस समय इंडिया सेल्फ सफिशिएंट थी एडिबल ऑयल में। एडिबल ऑयल में इंडिया हमेशा से ही इंपोर्ट पे ही निर्भर रही है। और इसी सब चीज़ों को देखते हुए जयराम रमेश ने क्लियरली ये चीज़ कहा है कि गवर्नमेंट को इसे एक बार रिलुक करना चाहिए। तो यहाँ पर जो नेशनल मिशन है, जो गवर्नमेंट लॉन्च की है, बेसिकली ये 2014-15 में लॉन्च किया गया था, लेकिन अभी इसे इंटेंसिफाई किया जा रहा है क्योंकि धीरे-धीरे जो हमारा इंपोर्ट है उसकी क्वांटिटी बढ़ती जा रही है और इसीलिए यहाँ पर ये national mission on oil seeds and oil palm, तो ऑयल सीड्स आप देखेंगे कि कलेक्टिवली एक यहाँ पर इसका पार्ट लिया गया है और एक स्पेसिफिक फोकस किया गया है oil palm पे। तो ऑयल सीड्स में तो मस्टर्ड, सोयाबीन, सनफ्लावर, उसके बाद को, कोकोनट, ग्राउंडनट, ये सारी चीजें आ जाती हैं। लेकिन यहाँ पर इसके बाद देखा जाए तो oil palm ही मेजर एक पार्ट है इसका और इन्हें फोकस किया जा रहा है 12 स्टेट्स में oil palm को बेसिकली। अगर अभी हम लोग जो है बाकी ऑयल सीड्स की बात नहीं करेंगे, अगर हम लोग बात करें oil palm की सिर्फ, तो 12 स्टेट्स हैं। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि जो लिस्ट है आंध्र प्रदेश, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, कर्नाटका, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, उड़ीसा, तमिलनाडु एंड तेलंगाना। तो ये 12 फोकस स्टेट्स हैं जहां पर कि oil palm के प्लांटेशन को प्रमोट किया जाएगा, वहां पर इंटेंसिव कल्टीवेशन की जाएगी इसकी। लेकिन इसमें अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं जो ऑलरेडी वाटर डेफिसिट रीजन में है। वो कर्नाटका हो गया, तेल, तेलंगाना हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, तमिलनाडु हो गया। तो ऐसे स्टेट्स में अगर oil palm की खेती की जाती है तो उसके बहुत सारे environmental एंड इकोलॉजिकल इश्यूज आ सकते हैं। अब यहाँ पर उसके बाद देखा गया कि स्पेशल फोकस किया जा रहा है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में और andaman and nicobar आइलैंड्स पे। तो oil palm जो है वो बेसिकली एक ट्रॉपिकल क्रॉप है। ट्रॉपिकल रीजन में जहाँ पर कि रेनफॉल बहुत ज़्यादा है और सनशाइन बेटर है, ऐसे रीजन्स में इसका मेनली कल्टीवेशन किया जाता है जहाँ पर कि इसकी प्रोडक्शन अच्छी होती है। तो यहाँ पर अगर हम लोग नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर रेनफॉल बहुत हाई है। andaman and nicobar जो आइलैंड्स है वो ऑलरेडी ट्रॉपिकल रीजन में पड़ता है, इसीलिए इन दोनों रीजन्स को ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। अब यहाँ पर क्या होगा कि इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं फार्मर्स को स्विच करने के लिए oil palm की तरफ। तो ये इंसेंटिव्स जो दिए जा रहे हैं इसका टोटल अमाउंट है ग्यारह हजार चालीस करोड़ का टोटल फंड एलोकेट हुआ है।
और इसमें यहाँ पर अगर देखें तो थ्री टू फोर इयर्स का गेस्टेशन पीरियड होता है oil palm का, उसके पहले यहाँ पर इससे कोई भी इनकम जनरेट नहीं होती है। तो ये सपोर्ट सिस्टम इन्हें थ्री टू फोर इयर्स यहाँ पर सपोर्ट करेगा। प्लस यहाँ पर कह रहे हैं कि उसके साथ साथ और भी कुछ कल्टीवेट किया जाएगा जिससे कि फार्मर्स की इनकम को सप्लीमेंट किया जाए। सेकंड थिंग यहाँ पर देखा जाए तो oil palm का बेटर प्रोडक्शन निकल कर आता है फोर टू एट ईयर्स के बीच में, उसके बाद फिर यहाँ पर इसकी प्रोडक्शन धीरे धीरे कम होने लगती है। तो अगेन यहाँ पर हो सकता है कि प्लांटेशन चेंज करना पड़े, तो ऐसे इशू में भी यहाँ पर इंसेंटिवाइज करना जरूरी है। और गवर्नमेंट यहाँ पर टारगेट कर रही है कि टोटल जो कवरेज एरिया रहेगा वो 10 लाख हेक्टेयर का रहेगा। अब इतना बड़ा एरिया स्विच करना oil palm plantation की तरफ, ये एक बहुत ही बड़ा टास्क है और इसके बहुत सारे इम्प्लीकेशंस निकल कर आ सकते हैं। जबकि यहाँ पर कहा यह जा रहा है कि जो oil palm के लिए रिसर्च की जो टीम बनाई गई है उनका कहना है कि यहाँ पर लगभग 25 लाख हेक्टेयर ऐसी ज़मीन है जहाँ पर कि उन्होंने स्टडी के बाद कहा है oil palm की खेती की जा सकती है, की जा सकती है, ठीक है, लेकिन उसके इम्पैक्ट्स क्या है, इसकी डिटेल्ड स्टडी, इसका जो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट है उसको करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पर, तभी जाकर इसमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर देखें कि एडिबल ऑयल इंपोर्ट का सिचुएशन क्या है इंडिया में, तो इंडिया में लगभग 60 percent of edible oil import किया जाता है, यानी कि 13 मिलियन टन्स टोटल कंजम्पशन लगभग इंडिया का है 25 मिलियन टन्स, और उसमें से 60 परसेंट यहाँ पर इंपोर्ट किया जाता है, जिसके कारण कि इंडिया बन जाता है एडिबल ऑयल का वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इंपोर्टर। और यहाँ पर पाम ऑयल जो इंपोर्ट भी हम लोग करते हैं उसमें से पाम ऑयल अकेले 55 परसेंट कंप्राइज करता है। पाम ऑयल मेनली इंडिया में इंपोर्ट किया जाता है मलेशिया और इंडोनेशिया से, और थोड़ा बहुत कुछ कुछ साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से। हालांकि यहाँ पर एक चीज़ और देखने वाली बात है जिसपे कि इंडिया ने हाल फिलहाल अभी ऑब्जेक्शन भी उठाया था कि बहुत सारा पाम ऑयल इंडिया में एक्सपोर्ट किया जा रहा था नेपाल और बांग्लादेश से, जबकि ये दोनों कंट्रीज पाम ऑयल की खेती करते नहीं हैं। उसके बाद भी यहाँ पर मेजर यहाँ पर इंपोर्ट आ रहा था नेपाल और बांग्लादेश से, और उसके पीछे का कारण ये था कि यहाँ पर फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का होना। तो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के कारण वो लोग वहाँ से सस्ते में पाम ऑयल इंपोर्ट कर रहे थे और tax free, duty free export कर दे रहे थे इंडिया को। तो इस चीज़ पे भी इंडिया ने इनिशिएटिव ली है और इसे रिस्ट्रिक्ट किया है। और यहाँ पर जो बचे 45 परसेंट ऑफ इम्पोर्ट है उसमें मेनली इंपोर्ट होता है सोया ऑयल और सनफ्लावर ऑयल।
और सोया ऑयल और सनफ्लावर ऑयल के मेजर एक्सपोर्टर्स हैं इंडिया में अर्जेंटीना, ब्राज़ील, यूक्रेन और रसिया। तो यहाँ पर देखेंगे कि एक wide gamut of countries India को एक्सपोर्ट करती है, जिससे कि इंडिया का फॉरेक्स आउटफ्लो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और इसी सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इंडिया ये सोच रही है कि अगर हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हो जाते हैं पाम ऑयल में, चलिए सोया ऑयल और सनफ्लावर की बात नहीं भी करें, हालांकि उसकी भी ऑयल सीड्स का जो पार्ट है नेशनल मिशन का, उसमें उसे इंक्लूड किया गया और उसकी भी प्रोडक्शन बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, उसे भी बेटर करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं कि जो 55% का यहाँ पर ये कंट्रीब्यूशन है पाम ऑयल का अकेले, तो इस पे स्पेशल फोकस इसीलिए किया जा रहा है कि मेजर आउटफ्लो यहाँ पर इसी के कारण हो रहा है। तो कंसर्न क्या है, मेनली जो एनवायरमेंटलिस्ट लोग इस चीज पे ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं, गवर्नमेंट को टाइम एंड अगेन लेटर लिख रहे हैं, गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि इस चीज को ध्यान से आगे बढ़ाया जाए, स्टडी की जाए, तो उसके पीछे का सबसे पहला कारण है land availability. Land already India में एक कंस्ट्रेंट थिंग है। आप अगर देखेंगे 328 मिलियन हेक्टेयर्स का, तो उसमें से ऑलरेडी बहुत सारा लैंड जो है सो क्रॉपिंग में जा चुका है। इंडिया की फॉरेस्ट कवर लगभग 24% के आसपास है, और उसमें अगर हम लोग लैंड को डाइवर्ट करें फॉरेस्ट के, क्योंकि क्रॉप में ऑलरेडी इतनी ज़्यादा ज़रूरत है कि फूड ग्रेन्स की जो लैंड है उसे डाइवर्ट करना मुश्किल है, तो यहाँ पर बेसिकली फोकस फिर हो सकता है कि बढ़े फॉरेस्ट लैंड की तरफ, और अगर ऐसा होता है तो फॉरेस्ट कवर और कम हो जाएगा, क्योंकि इंडिया ऑलरेडी टारगेट कर रही है कि 33% of India total geographical area should be under forest cover, और इसके लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स चलाए जा रहे हैं। और उसके बाद अगर oil palm के लिए लैंड डाइवर्ट किया जाता है तो ये एक कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा कि एक तरफ आप फॉरेस्ट कवर बढ़ाने की बात करते हैं, दूसरी तरफ आप लैंड को डाइवर्ट कर रहे हैं। तो इस पे भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कह रही है कि हम लोग यहाँ पर वही लैंड को यूज करेंगे क्रॉपिंग के लिए oil palm का, जो कि ऑलरेडी दूसरे क्रॉप्स के अंडर में है और जिसे डाइवर्ट किया जा सकता है। लेकिन ये देखने का विषय होगा कि इस चीज को लेटर एंड स्पिरिट कितना फॉलो किया जाता है। सेकंड थिंग यहाँ पर कहा जा रहा है कि impact on community ownership of tribal lands. तो जो फोकस्ड एरियाज हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन और andaman and nicobar, दोनों ट्राइबल रीजन्स, और यहाँ पर जो लैंड की ओनरशिप की टाइप है वो कम्युनिटी ओनरशिप है ट्राइबल्स की, कलेक्टिवली वो लोग ओन करते हैं। और इसमें अगर oil palm की प्लांटेशन होती है तो मोस्ट ऑफ द लैंड हो सकता है कि प्राइवेट हैंड्स में चल जाए, इंडस्ट्रियलिस्ट के हैंड में चल जाए, कॉरपोरेट्स के हैंड्स में चल जाए, और उसके कारण यहाँ पर जो कम्युनिटी ओनरशिप है ट्राइबल्स की लैंड की, उसे इम्पैक्ट हो। थर्ड थिंग यहाँ पर अगर बात करें तो है water guzzling crop. Water guzzling crop इसे कहा जाता है क्योंकि पर डे एक पाम ट्री को लगभग 300 लीटर्स का पानी चाहिए।
और जैसा कि अभी का सिचुएशन है इंडिया में, इंडिया का अभी परसेंटली जो भी oil palm प्रोडक्शन होता है तो 90 percent of oil palm Andhra Pradesh से आता है। और आंध्र प्रदेश में यहाँ पर बोरवेल्स की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है for irrigation purpose to oil palm, और उसके कारण यहाँ का ग्राउंड वाटर लेवल बहुत नीचे चला जा रहा है। तो ये ऑलरेडी वहाँ के लिए एक डिजास्ट्रस सिचुएशन बना हुआ है, वहाँ पर इकोलॉजिकल इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। और वैसे में अगर फिर से यहाँ पर और इसे प्लांटेशन को बढ़ाया जाए तो ये जो सिचुएशन है ये और ग्रिम सिचुएशन हो सकता है, यहाँ पर और दिक्कतें वाटर के स्कार्सिटी की बढ़ सकती है। जैसा कि हमने पहले भी देखा है कि महाराष्ट्र में बहुत सारे रीजन्स में यहाँ पर शुगर केन की क्रॉपिंग के कारण वाटर की सिचुएशन क्रिएट हो जाती है, वहाँ पर क्राइसिस हो जाता है और गर्मियों के सीजन में वहाँ पर पानी बाहर से भेजना पड़ता है ट्रेन्स के थ्रू और दूसरे मीन्स के थ्रू। तो कहीं ऐसा ही सिचुएशन oil palm plantation के रीजन्स में ना हो जाए। उसके बाद फोर्थ पॉइंट यहाँ पर है मोनोकल्चर। oil palm के साथ आप दूसरे क्रॉप्स को नहीं ग्रो कर सकते हैं। वहाँ पर oil palm का क्रॉपिंग होगा तो सिर्फ oil palm की ही क्रॉपिंग होगी और इसमें ये इशू आएगा कि फिर बायोडाइवर्सिटी लॉसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप जो एक पूरा इकोसिस्टम है उसे डिस्ट्रॉय करके सिर्फ एक सिंगल क्रॉप वहाँ पर लगाएंगे, सिंगल प्लांट लगाएंगे, तो बाकी के जो स्पीसीज हैं वो वहाँ से इरेडिकेट हो जाएंगे, हट जाएंगे और बायोडाइवर्सिटी लॉस होगा। उसके बाद है यहाँ पर लॉन्ग गेस्टेशन पीरियड। ऐसा नहीं है कि oil palm का कल्टीवेशन करने के लिए हमने क्रॉपिंग की और नेक्स्ट ईयर से हमें वहाँ पर प्रोडक्शन मिलना चालू हो गया। ये भी थ्री टू फोर इयर्स का टाइम लेगा और तब तक फार्मर्स की सिचुएशन जो है बिगड़ सकती है, क्योंकि ये स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स के लिए सुटेबल नहीं होगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर फिर कॉर्पोरेट्स इन्वेस्ट करेंगे और स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स जो हैं उनकी जो दिक्कतें हैं और बढ़ जाएंगी, वो लेबरर्स बनकर रह जाएंगे, ना कि लैंड ओनर्स। उसके बाद यहाँ पर है फोकस्ड एरियाज जो हैं, northeast का रीजन या andaman and nicobar का रीजन, वो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स रीजन है और इकोलॉजिकली फर्जाइल भी। और ऐसे में अगर मोनोकल्चर यहाँ पर हम लोग करते हैं oil palm का, तो ये एक इन्वेजिव स्पीसीज है। तो इस सिचुएशन में जो बायोडाइवर्सिटी है इस रीजन की वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी और जो इकोलॉजिकली फर्जाइल होने के कारण यहाँ की इकोलॉजिकल सिस्टम, इकोसिस्टम डिस्ट्रॉय हो सकती है, डिस्टर्ब हो सकती है। तो ऐसे में एक इन्वेजिव स्पीसीज को हमने बहुत सारे अदर इशूज में देखा है कि इन्वेसिव स्पीसीज ने, जैसे केरला का ही हम लोग केस ले लें, तो कैसे वहाँ की बायोडाइवर्सिटी को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट किया है। और ऐसे ही अगर हमने फिर से एक और इन्वेजिव स्पीसीज ऐड कर दिया लोकल इकोसिस्टम में, तो वहाँ पर बायोडाइवर्सिटी लॉसेस बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे।
तो फोकस एरियाज पे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर फोकस किया जा रहा है andaman and nicobar रीजन में लिटिल अंडमान, कचल आइलैंड, बारतंग में कोमार्ता एंड टेरेसा आइलैंड। तो ये पांच जो आइलैंड्स हैं इसमें से लिटिल अंडमान में और कचल में ऑलरेडी पहले भी यहाँ पर प्लांटेशन की गई थी oil palm की। इनफैक्ट अगर लिटिल अंडमान की बात करें तो यहाँ पर 35 इयर्स अगो यहाँ पर ये चीज़ें की गई थी, लेकिन 2002 के सुप्रीम कोर्ट के रूलिंग के बाद यहाँ पर इसे फेज आउट कर दिया गया, क्योंकि ये जो एरिया है प्रोटेक्टेड एरिया में आता है, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के एरिया में आता है, और उसके कारण यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर किया था कि यहाँ पर कोई भी कल्टीवेशन नहीं हो सकता है oil palm का, और यहाँ पर इसके इकोसिस्टम को चेंज नहीं किया जाएगा, यहाँ पर कोई भी इन्वेजिव स्पीसीज को इंट्रोड्यूस नहीं करना है। और ऐसे ही केस के कारण यहाँ पर इन सब जो ऑयल पाम्स थे इन्हें फेज आउट कर दिया गया। लेकिन गवर्नमेंट फिर से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को कन्विंस करने की कोशिश कर रही है, नए स्टडी रिपोर्ट्स वहाँ पर प्रेजेंट कर रही है। प्लस इनका ये कहना है कि ये जो रीजन है andaman and nicobar का, ये ऑलरेडी ट्रॉपिकल एरिया में लाई करता है, यहाँ पर रेन वाटर की अच्छी अवेलेबिलिटी है तो इरिगेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पर ऑलरेडी जो ये लोग फोकस कर रहे हैं इस रीजन को, उसका एक कारण है 75% जो इस रीजन का ज्योग्राफिकल एरिया है वो अंडर ग्रासलैंड है। तो इनका ये कहना है कि ऑलरेडी यहाँ पर ट्रीज की और बाकी चीज़ों की उतनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी नहीं है, हमें सिर्फ ग्रासलैंड को डाइवर्ट करना है और हम लोग यहाँ पर oil palm plantation कर पाएंगे। लेकिन अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट इनके तथ्यों के, इनके तर्कों को कितना मानती है, क्योंकि ग्रासलैंड भी एक अपने आप में इकोसिस्टम है, उसमें भी अगर आप डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे तो वहाँ की ecology डिस्टर्ब हो सकती है। सेकेंड थिंग क्या है कि ये जो रीजन है पूरा जरावा और ओरोंग ट्राइब के इनहेबिटेंट्स के लिए है, और यहाँ पर ये रीजन में अगर इन्वेजिव स्पीसीज और oil palm का कल्टीवेशन किया जाता है तो इनकी जो ट्राइबल कम्युनिटी है वो डिस्टर्ब हो जाएगी, इनकी जो कम्युनिटी लैंड ओनरशिप का सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, क्योंकि ये ट्राइबल पीपल्स जो हैं इनके पास तो इतना इन्वेस्टमेंट है ही नहीं कि ये खुद से oil palm का कल्टीवेशन कर सकें। ऑलरेडी जो प्लांटेशन यहाँ पर एग्जिस्टिंग है वो भी गवर्नमेंट के थ्रू करवाई गई थी, ऐसा नहीं है कि वहाँ पर लोकल फार्मर्स ने इस प्लांटेशन को किया था। और गवर्नमेंट इसी चीज में कोशिश में है कि जो प्लांटेशन एग्जिस्टिंग थी उसी लैंड को फिर से रिवाइव किया जाए और उसे एक्सपैंड भी किया जाए बाकी के जो ग्रासलैंड रीजन्स है वहाँ पे। सेकंड जो फोकस एरिया है यहाँ पर northeast का रीजन, मेनली यहाँ पर फोकस किया जा रहा है आसाम और अरुणाचल प्रदेश में, और उसके पीछे का ये रीजन है कि ये यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा इंटेंसिव और हेवी रेनफॉल होती है, तो वाटर की अवेलेबिलिटी ज़्यादा है, प्लस समहाउ ये यहाँ पर ट्रॉपिकल क्लाइमेटिक कंडीशन को मैच करता है, क्योंकि यहाँ पर साउथ वेस्ट मानसून विंड्स के कारण भी रेनफॉल होती है और northeast मानसून विंड्स के कारण भी रेनफॉल होती है। तो ईयर राउंड यहाँ पर वाटर अवेलेबिलिटी रहती है और यही सब सोचकर यहाँ पर जो अरुणाचल प्रदेश और आसाम का रीजन है उसे फोकस किया जा रहा है। और इसके पीछे का रीजन यहाँ पर ये है कि यहाँ पे भी बहुत सारी लैंड अवेलेबिलिटी ऐसी है जो कि क्रॉप के अंडर है, जिससे कि इजिली वहाँ पर डाइवर्ट किया जा सकता है oil palm के कल्टीवेशन के लिए। सेकंड थिंग, गवर्नमेंट का तर्क ये है कि हमें रीजनल डेवलपमेंट करना है northeast रीजन का, क्योंकि यहाँ पे अंडर डेवलपमेंट ज़्यादा है, चाहे वो अंडमान का रीजन हो चाहे northeast का रीजन हो, और यहाँ के फार्मर्स के बेटर इनकम मिल सके, इसके लिए यहाँ पर oil palm के कल्टीवेशन को देखा जा रहा है। इनका कहना यह है कि एक हेक्टेयर के एरिया में जो oil palm का प्रोडक्शन होता है वो लगभग चार टन का होता है। चार ton crude oil, crude palm oil का प्रोडक्शन होगा, तो ये इनके लिए इनकम के सोर्स के हिसाब से बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और इसीलिए यहाँ पर ये रीजनल डेवलपमेंट के लिए काम में आएगा। और यहाँ पर जब क्रूड पाम ऑयल का प्रोडक्शन होगा तो बाकी की इंफ्रास्ट्रक्चर की चीज़ें भी लगेंगी उसके रिफाइनिंग के लिए, प्रोसेसिंग के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो ओवरऑल एक इकोनॉमिक इकोसिस्टम जनरेट होगा वहाँ पर, जिससे कि यहाँ रीजनल डेवलपमेंट हो पाएगी। तो ये सारे जो फोकस चीज़ें हैं, अब इसमें देखना है कि गवर्नमेंट इन्वायरमेंटलिस्ट की कितनी मानती है, पॉलिटिशियंस जो इशू रेज कर रहे हैं उनका, उनकी बातें कितनी मानती है, और ओवरऑल गवर्नमेंट की अपनी क्या इनिशिएटिव होते हैं। हालांकि यहाँ पर ऑलरेडी फंड का एलोकेशन हो चुका है और यहाँ पर इसकी इम्प्लीमेंटेशन भी चालू हो चुकी है और यहाँ पर बहुत सारी लैंड एरिया ऐसी है, लगभग ऑलरेडी अभी तक थर्टी फाइव थाउजेंड हेक्टेयर से ज़्यादा के एरिया में प्लांटेशन की जा चुकी है। तो देखना है कि गवर्नमेंट आगे क्या इनिशिएटिव लेती है। और ऐसे ही वीडियोस के लिए और बाकी की चीज़ों के लिए हमारे सोशल मीडिया चैनल पे हमें फॉलो करें। हमारे वेबसाइट पर डिफरेंट कोर्सेज चल रहे हैं, उन्हें भी आप ज्वाइन करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी हम नई वीडियोस डालें तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you very much and have a nice.